कहते हैं पहाड़ पर प्रकृति बसती है। इस प्रकृति की गोद में ऐसे-ऐसे फल और औषधियां हैं जो लोगों की सेहत के लिए फायदेमंद तो हैं, कई बीमारियों के लिए रामबाण इलाज भी हैं। उत्तराखंड के पहाड़ों पर मिलने वाला ऐसा ही एक फल है काकू। औषधीय गुण के साथ साथ इस फल में विटामिन भी भरपूर होता है। इस फल का स्वाद जुबान में मिठास तो घोलता ही है, साथ ही चेहरे की चमक भी बढ़ाता है। इस फल के औषधीय गुण कई बीमारियों के लिए रामबाण इलाज की तरह है। हल्द्वानी निवासी वरिष्ठ आयुर्वेदिक विशेषज्ञ डॉक्टर विनय खुल्लर ने बताया कि जापान, चीन के साथ ही काकू फल उत्तराखंड के कुमाऊं में देखने को मिल जाएगा। खास तौर पर नैनीताल जिले में रामगढ़, ज्योलीकोट, नथुआ खान और चोपड़ा में इसको आसानी से देखा जा सकता है। काकू फल में fibre, carbohydrates, fat, vitamin E, vitamin A, vitamin C, sugar, iron, calcium, protein और मैग्नीशियम पाया जाता है। इतने सारे गुणों को समेटे हुए ये फल कई तरह की बीमारियों को दूर करने में कारगर है।
देखिए, काकू फल जो है ये वाइल्डली जो है काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर होता है इसका, और राजस्थान क्षेत्र में भी पाया जाता है और अपने जो है इधर पहाड़ी क्षेत्र में, अपने कुमाऊं क्षेत्र में जो है डिस्ट्रिक्ट नैनीताल वगैरह में जो है इसका काफ़ी अबंडेंट क्वांटिटी में वाइल्डली जो है ये मिलता है। और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण फल है और इससे जो है इसमें प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और इसमें जो है ये एंटीऑक्सीडेंट जो है आजकल ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जो होता है उसको दूर करने के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि मेटाबॉलिक डिसऑर्डर में डायबिटीज़ जो है इस समय एक वर्ल्ड वाइड जो है इस तरीके की बीमारी बनती चले जा रही है, जिसके कारण से जो है पूरी दुनिया जो है इससे काफ़ी ज़्यादा भयभीत है। और आगे भी शुगर मतलब डायबिटीज़ जो है अगर नहीं हम अपने आप को संभाला तो मैक्सिमम जो है लोग जो है इससे ग्रसित हो जाएंगे। तो ये फल जो है डायबिटीज़ एंटी डायबिटिक जो है बहुत अच्छा रोल करता है, क्योंकि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के कारण से जो है अगर जितने जो शुगर होती है पेशेंट को और जो है उसमें ये एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और जो है शुगर को कंट्रोल करने का काम करता है। और भी जितने भी आज की तारीख में डे टू डे जो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हैं उसके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद फल है। और इसका जो है सेवन करने से जो है हमारी जीवन शैली जो जनित जो है व्याधियाँ होती हैं उससे हम लोग अपने निजात पा सकते हैं।